सितंबर से देश भर में खोले जा सकते हैं स्कूल। दोस्तों 15 अगस्त के बाद कभी भी ऐलान, सेफ्टी गाइडलाइंस का पालन होगा जरूरी। दसवीं और बारहवीं के बच्चों को पहले बुलाया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि कोरोना संक्रमण के चलते मार्च में बंद पड़े स्कूलों को सितंबर से खोला जा सकता है। अभी भी प्रस्तावित योजना है, उनमें दसवीं और बारहवीं के बच्चों को पहले बुलाया जाएगा, जिन्हें रोटेशन के अनुसार हफ्ते में दो से तीन दिन ही स्कूल आना होगा। जैसे जैसे संक्रमण की स्थिति सामान्य होगी, वैसे वैसे बाकी कक्षाओं के छात्रों को भी बुलाने का फैसला लिया जाएगा। स्कूलों को खोलने का यह ऐलान 15 अगस्त के बाद हो सकता है। उसके साथ साथ यहाँ पर गाइडलाइंस एनसीईआरटी ने तैयार की है कि इसमें बच्चों के स्कूलों की दूरी दो गज रखने, मास्क लगाने, हाथ को साबुन से साफ रखने, क्लास को हर दिन सैनिटाइज करने और उसके साथ असेंबली आयोजन नहीं करने, हाथ धुले बगैर बच्चों को खाना नहीं खाने की गाइडलाइंस जारी की गई है। तो यहाँ पर स्कूल और कॉलेज को खोलने का जो फैसला है 15 अगस्त के बाद आ सकता है और सितंबर में स्कूल खोले जा सकते हैं। तो साथ में यहाँ पर इन्होंने बताया कि ब्रिटेन में अगले महीने से खुल रहे स्कूल, बच्चों को भेजना होगा ज़रूरी। दोस्तों ये जो है इंडिया सरकार जो है, यानी कि भारत सरकार जो है वो अदर स्टेट से तुलना करती है। जो भी अदर कंट्री में होता है, जो भी दूसरा देश करता है, उसी के अकॉर्डिंग ये चलते हैं। ये नहीं सोचते कि बच्चों की क्या प्रॉब्लम है और कैसे परीक्षा करानी है। साथ में उनका फ्यूचर और स्वास्थ्य को भी ध्यान में नहीं रखते, सिर्फ गाइडलाइंस जारी करते हैं, उसको फॉलो नहीं करते हैं। ना ही रूम्स सैनिटाइज होता है, ना ही कुछ होता है। आप देख सकते हो कि बीएड प्रवेश परीक्षा की जो अभी परीक्षा हुई थी उसमें किसी भी रूम को सैनिटाइज नहीं किया गया था। साथ में जो छात्र थे वो खुद ही सैनिटाइज लेकर गए थे और जो है यहाँ पर परीक्षा हुई थी और इतनी भीड़ भाड़ थी। उत्तर प्रदेश सरकार देख सकते हैं कि जो गाइडलाइंस जारी की गई थी उसको फॉलो नहीं किया गया है। और अभी जो है उत्तर प्रदेश सरकार एक BEO की जो 16 अगस्त को परीक्षा होनी है उसकी भी तैयारी कर रही है। साथ में पॉलिटेक्निक की एक परीक्षा है, प्रवेश परीक्षा, उसकी भी तैयारी शुरू कर दी है। 12 और 15 सितंबर को होनी है पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा। मास्क लगाने और सैनिटाइज की शीशी साथ लेने को कहा गया है। इसमें जो है तीन लाख पिचहत्तर हज़ार जो अभ्यर्थी है राज्य में इस परीक्षा में बैठने वाले हैं। 12 सितंबर को ऑफलाइन परीक्षा होने वाली है और साथ में 15 सितंबर को यहाँ पर ऑनलाइन परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। तो उत्तर प्रदेश सरकार जो है सबसे आगे है परीक्षा कराने में। कोरोना काल में भी जो है इन्होंने बीएड जैसी इतनी बड़ी परीक्षा करा डाली है। साथ में BEO की जो परीक्षा है सोलह सितंबर सोलह अगस्त को होने वाली है, उसमें भी यहाँ पर करीबन चार लाख कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट करने वाले हैं।
हालांकि बीओ की परीक्षा को यहाँ पर स्थगित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में भी रिट दायर की गई है, उसकी सुनवाई जो है आज होने वाली है। उसमें देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट है जो क्या निर्णय लेने वाला है। इसमें जो कैंडिडेट है पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार से भी अधिक आवेदन हुए हैं, जो यहाँ पर 16 अगस्त को 18 जिलों में 1127 केंद्रों पर परीक्षा आयोजित होनी है। यूपी ने गाइडलाइंस जारी की है कि सभी छात्र जो है मास्क लगा करके और अपने साथ जो है सैनिटाइज लेकर के आए और सभी रूम को सैनिटाइज भी किया जाएगा। साथ में सभी की जो है यहाँ पर थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी और उसके बाद छात्रों को बैठने दिया जाएगा। क्या संभव है ऐसे कोरोना काल में? क्या छात्र यहाँ पर संक्रमित नहीं होंगे? आप देख सकते हो कि बीएड प्रवेश परीक्षा में 20 परसेंट से ज़्यादा छात्र यहाँ पर संक्रमित हुए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ लाइव के साथ में कि 20 प्रतिशत छात्र जो है संक्रमित हुए हैं। एंट्रेंस से कैसे संभलेंगे हालात। जहाँ तो बीएड जो है, बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो परीक्षा है वो यहाँ पर अभी कराया गया है। तो यहाँ पर 20 प्रतिशत जो छात्र है वो कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। तो ऐसे में परीक्षा कैसे कराई जाएगी, इन छात्रों की जिम्मेदारी क्या सरकार लेगी? कोई नहीं लेने वाला है। अगर कोई छात्र मर भी जाता है तो भी सरकार इन छात्रों की जिम्मेदारी नहीं लेगी। सिर्फ सरकार का मकसद है कि परीक्षाओं को कराना और जल्द से जल्द सभी एंट्रेंस को जो है यहाँ पर करा करके उनका एडमिशन कराना और बच्चों से फीस कलेक्ट करना, बस यही मकसद है। उत्तर प्रदेश सरकार इन परीक्षाओं में सबसे आगे है और सबसे पहले इन प्रवेश परीक्षाओं को करा करके इनमें जो है एडमिशन्स दिलाना चाहती है। बीओ की परीक्षा टालने के लिए यहाँ पे सांसद ने भी पत्र लिखा है मुख्यमंत्री सीएम जो है आदित्यनाथ जी को भी कि यहाँ पर इस 16 अगस्त की जो परीक्षा है उसको टाल दिया जाए, क्योंकि पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। जब बीएड की परीक्षा का, प्रवेश परीक्षा का इतना बुरा हाल था तो क्या बीए की परीक्षा का ऐसा नहीं होगा? उसमें 20 प्रतिशत जो है कोरोना संक्रमित छात्र हुए हैं, क्या इसमें नहीं हो पाएंगे? तो ये गलत है। ऐसे में जो है अगर उत्तर प्रदेश शासन जो है, उत्तर प्रदेश सरकार जो है परीक्षा कराना चाहती है, चाहे वो कॉलेज परीक्षा हो या फिर किसी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की परीक्षा हो, तो उसको यहाँ पर गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए उन सभी रूल का पालन करते हुए परीक्षा को आयोजित कराना चाहिए। आप देख सकते हो, आपने जो है न्यूज़ चैनलों पर भी देखा है कि कैसे जो है इन रूलों की और इनकी जो है गाइडलाइंस की धज्जियां उड़ाई गई है। उत्तर प्रदेश शासन में किसी भी रूम को सैनिटाइज नहीं किया गया है। छात्र जो है जिनका टेम्परेचर हाई था उनको भी उसी कक्ष में रखा गया है जिसमें नॉर्मल छात्र जो है एंट्रेंस एग्जामिनेशन की परीक्षा दे रहे थे। तो क्या ऐसे में छात्र संक्रमित नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। ऐसे में उत्तर प्रदेश शासन को अपनी गाइडलाइंस का पूरा पालन करना चाहिए, साथ में छात्रों की स्वास्थ्य और फ्यूचर की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। आप सभी को पता ही है कि छात्र इतने डरे हुए हैं बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन की परीक्षा की वजह से, क्योंकि 20 प्रतिशत छात्र ऐसे जो है यहाँ पर संक्रमित हुए हैं जिन्होंने लाइव इंटरव्यू आकर के न्यूज़ चैनलों पर भी दिया है।
और जिसमें कि कई छात्र यहाँ पर जो है उनका हाई टेम्परेचर होने की वजह से उन्हीं छात्रों को नॉर्मल छात्रों की जगह बैठा करके उनको परीक्षा कराई गई। ऐसे में गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, छात्रों के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, छात्रों के फ्यूचर और स्वास्थ्य को देखते हुए परीक्षाओं को आयोजित कराना चाहिए। ऐसे में जो है यहाँ पर पॉलिटेक्निक की जो है तीन लाख छात्रों की परीक्षाएं होनी है। साथ में कॉलेजेस की यहाँ पर जो है पूरे उत्तर प्रदेश में यहाँ पर कॉलेजों की भी जो है परीक्षा आयोजित कराई जानी है, जिसमें कि तकरीबन जो है यहाँ पर 60 से 70 लाख कैंडिडेट जो है फाइनल ईयर की परीक्षा में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो ऐसा गलत है, यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार को सोचना चाहिए कि छात्रों के फ्यूचर और स्वास्थ्य को देखते हुए कैसे परीक्षा आयोजित कराई जाए, तो उस पर गौर करना चाहिए। और छात्रों के डरे हुए जो मंशा है छात्रों की, उसको यहाँ पर उसको जो है गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए और छात्रों को यहाँ पर सेटिस्फिकेशन देते हुए ही परीक्षा आयोजित कराई जानी चाहिए। तो ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। तो मिलता है कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।